दोस्तों नमस्कार। बॉम्बे हाईकोर्ट के एक फैसले ने दोस्तों महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और महाविकास अघाड़ी सरकार के होश उड़ाकर रख दिए हैं। महाविकास अघाड़ी सरकार ने दोस्तों पूरा जोर लगा दिया कि किसी भी तरीके से जो अनिल देशमुख के खिलाफ में सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की थी उसमें से दो पैराग्राफ जो है हटवा दिए जाएं, जिसमें ट्रांसफर और पोस्टिंग घोटाले की बात कही गई थी। महीनों बहस चलने के बाद आखिरकार बॉम्बे हाईकोर्ट ने दोस्तों सीबीआई को आदेश दे दिए हैं कि सीबीआई ट्रांसफर और पोस्टिंग घोटाले की बेधड़क जांच कर सकती है। कोर्ट ने दोस्तों जैसे ही यह फैसला सुनाया कि सीबीआई ट्रांसफर और पोस्टिंग घोटाले की जांच करेगी, वैसे ही अगाड़ी सरकार में दोस्तों हड़कंप मच गया, क्योंकि अभी तो एक ही वसूली रैकेट खुला है, अब पोस्टिंग घोटाले में कौन सा बड़ा नेता नपने वाला है, इसका हिसाब किताब लगाने में अगाड़ी सरकार जुट चुकी है। दोस्तों दिलचस्प बात यह है कि जब अनिल देशमुख के खिलाफ में सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की थी तो उस दौरान अगाड़ी सरकार देशमुख की एफआईआर को रद्द करवाने पर ध्यान नहीं दे रही थी, बल्कि अपने आप को बचाने के लिए इन दो पैराग्राफ्स को हटवाने की कोशिश में जुटी हुई थी। इन दो पैराग्राफ्स को लेकर ठाकरे सरकार को इतना डर क्यों सता रहा था? क्या कोई बहुत बड़ी मछली को बचाने के लिए नाकाम कोशिश हो रही थी? महाराष्ट्र सरकार के वकीलों ने कोर्ट में अथक प्रयास किए, लेकिन कोर्ट में उनकी एक भी नहीं चली। कोर्ट ने दोस्तों सीबीआई को आदेश दिए हैं कि सीबीआई बिना किसी रुकावट के इस मामले को भी इन्वेस्टिगेट करे और दोषियों को उनकी सही जगह पर पहुंचाए। दोस्तों इतना ही नहीं, महाराष्ट्र सरकार कोर्ट के इस फैसले को कुछ दिन टालने की कवायद भी कर रही थी। महाराष्ट्र सरकार का कहना था कि कोर्ट इस मामले पर अपना फैसला कुछ दिन बाद सुनाए, यानी कि दोस्तों इस मामले को लटकाने की पूरी तैयारी कर रही थी महाराष्ट्र की सरकार। लेकिन जब कोर्ट ने फैसला सुनाया तो अगाड़ी सरकार के होश उड़ गए। खंडपीठ ने अपने फैसले में कहा है कि हमारे विचार से सीबीआई सचिन वाजे की 15 साल बाद पुलिस बल में पुनः बहाली व पुलिस अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग मामलों की जांच कर सकती है। खंडपीठ के अनुसार उसके इस आदेश को सामान्यतया पुलिस विभाग में ट्रांसफर पोस्टिंग के मामले से जोड़ नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि पूर्व गृह मंत्री व उनके सहयोगियों का मामला इससे अलग है। न्यायमूर्ति शिंदे ने अपने फैसले में विशेष तौर पर कहा कि पुलिसकर्मियों की ट्रांसफर पोस्टिंग पुलिस आयुक्त की जिम्मेदारी होती है, ताकि उसका पुलिस बल राज्य में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए सही काम कर सके। देशमुख पर 100 करोड़ रुपए की वसूली के आरोप लगने से बहुत पहले महाविकास अघाड़ी सरकार में ही ट्रांसफर पोस्टिंग मामले में गृह मंत्री के हस्तक्षेप की रिपोर्ट जो है राज्य की तत्कालीन खुफिया आयुक्त रश्मि शुक्ला ने मुख्यमंत्री को जो है दे दी थी। मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह ने पहले सर्वोच्च न्यायालय व फिर मुंबई के उच्च न्यायालय में दायर अपनी याचिका में इस रिपोर्ट का भी विस्तार से उल्लेख किया था। सीबीआई इसी आधार पर 100 करोड़ रुपए की वसूली के साथ साथ ट्रांसफर पोस्टिंग में अनिल देशमुख के हस्तक्षेप की भी जो है जांच करना चाहती थी, लेकिन इसे लेकर लगातार महाराष्ट्र की सरकार बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका पे याचिका दायर करने में लगी हुई थी और उन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी भी तरीके से इन दो पैराग्राफ्स को जो है उस एफआईआर में से निकाल दिया जाए, जिसे सीबीआई ने दरअसल अनिल देशमुख के खिलाफ में दर्ज किया है। लेकिन कोर्ट ने सीधे तौर पर अब सीबीआई को आदेश दे दिए हैं कि अनिल देशमुख के मामले में जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है उसे आगे बढ़ाया जाए और इसके साथ साथ जो ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला निकलकर सामने आया है, जिसे लेकर उद्धव ठाकरे की सरकार बौखलाई हुई थी, उस पर भी जो है इन्वेस्टिगेशन चले। बहरहाल इस प्रकरण को लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।